वैसे हम लोग अगर देश की राजनीति की बात करें और उसमें अगर लालू प्रसाद यादव के परिवार के बारे में बात ना करें, उनके बारे में बात ना करें, तो मुझे लगता है कि यह असंभव है। कोई भली माने या ना माने, लेकिन बिहार की राजनीति में और केंद्र की राजनीति में एक लंबे समय तक लालू प्रसाद यादव का हस्तक्षेप देखने को मिला है। और अभी हाल ही में आपने देखा है कि बिहार में फिर से tejashwi yadav उप मुख्यमंत्री बन गए हैं, डिप्टी सीएम बन चुके हैं। और वैसे आप लोगों को यह भी मालूम होना चाहिए कि डिप्टी सीएम या उप उप मुख्यमंत्री या उप प्रधानमंत्री का पद संविधान में कहीं कोई व्यवस्था नहीं की गई है। वो तो क्या रहता है कि राजनीतिक एक तरह से कह लीजिए आप लोग पद है कि आप देखिए किसी राज्य में मान लीजिए किसी पार्टी में तीन बराबर कद के नेता हैं तो उनमें से आप देखते हैं एक को सीएम बना दिया जाता है, दो को आप देखिए कि आपका डिप्टी डिप्टी सीएम बना दिया जाता है। कई राज्यों में आप देखिए चार से पांच डिप्टी सीएम देखने को मिल रहे हैं। तो आज हम लोग बिहार के बारे में कुछ जान लेते हैं और tejashwi yadav के बारे में हम लोग विस्तार से बात करने वाले हैं। कुछ पिक्चर्स और देख लीजिए। आप सभी जानते हैं कि क्रिकेटर थे और उसके बाद राजनीति में आए हुए हैं और मुझे लगता है कि एक सफल राजनेता आप कह सकते हैं, क्योंकि आप देखिए कि कई लोग मानते हैं इस तरह की बातें भी करते होंगे कि इन्हें आप देखिए विरासत में राजनीति मिली है, लेकिन देश में विरासत में तो बहुत सारे लोगों को राजनीति मिली है, लेकिन क्या वो आगे उस राजनीति को बढ़ा पाए हैं, ये मायने रखता है। और आप देखेंगे कि ये इनकी पत्नी है, आप सभी जानते होंगे, अभी हाल ही में इन्होंने शादी भी की थी। ये आप देखिए इनका परिवार है, ये लालू प्रसाद यादव, ये आप देखते हैं राबड़ी यादव, ये तेज tejashwi yadav, ये इनके बड़े भाई तेज प्रताप यादव। यहाँ भी आप लोग देख रहे होंगे लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी, और आप देखिए तेज tejashwi yadav. आपको मालूम होना चाहिए कि इनके माता पिता दोनों आप देखिए बिहार के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। अभी हाल ही में नीतीश कुमार तेजस्वी तेज, तेजस्वी के साथ मिलकर फिर से सरकार बना लिए हैं। और वो मुझे लगता है कि देखिए राजनीति में थोड़ी बहुत समझदारी जो रखता होता वो भी अगर नीतीश कुमार की जगह होता तो यही कदम उठाता, क्योंकि अभी हाल ही में आपने देखा है कि जो सत्ता दल पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी, जिसकी स्थापना आप देखें कि उन्नीस सौ अस्सी में हुई थी, और इसके जितने भी पार्टनर रहे हैं, अलायंस रहे हैं, गठबंधन रहे हैं, जो साथी रहे हैं, उन्हें आप देखिए इसने ख़त्म कर दिया है। शिवसेना को देख लीजिए, आप कर्नाटक चले जाइए, आप उत्तर प्रदेश चले जाइए, पंजाब चले जाइए आप लोग। और बिहार की बात करें तो पटना इसकी राजधानी है। और देखिए उत्तर प्रदेश हो, झारखंड हो, पश्चिम बंगाल, तीन राज्यों से इसकी सीमा लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है इसकी। और आप देखेंगे यहाँ विधानसभा में दो सौ दो सौ तैंतालीस सीटें हैं, विधान परिषद में पचहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में सोलह सीटें देखने को मिलेंगी, लोकसभा में चालीस सीटें देखने को मिलेंगी आपको। अगर हम लोग तेजस्वी यादव के जन्म की बात करें तो 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को बिहार में, बिहार के गोपालगंज जिले के फुलवरिया गांव में इनका जन्म होता है। और इनके पिता लालू प्रसाद यादव, माता राबड़ी देवी के घर हुआ था। उस समय तेजस्वी के माता पिता बिहार विधानसभा के सदस्य हुआ करते थे और बाद में उनके माता पिता बिहार के मुख्यमंत्री भी बने, दोनों बने। आप देखिए, वह लालू प्रसाद यादव की नौ संतानों में सबसे छोटे हैं। उनका एक बड़ा भाई तेज प्रताप यादव, आप लोग उन्हें भी देखते रहते होंगे, राजनेता हैं। और सात बहनें हैं जिसमें मीसा भारती राजनेता हैं, रोहिणी आचार्य, चंदा सिंह, रागिनी यादव, हेमा यादव, अनुष्का राव और राजलक्ष्मी इनकी बहनों के नाम हैं। अगर हम लोग तेजस्वी की शिक्षा की बात करें तो आप देखेंगे स्कूली शिक्षा की शुरुआत कुछ साल पटना में की और फिर आगे की पढ़ाई के लिए फिर दिल्ली चले जाते हैं। उन्होंने हेमंत बिहार के दिल्ली पब्लिक स्कूल में पाँचवीं कक्षा तक और फिर आठवीं तक डीपीएस आर के पुरम में पढ़ाई की है। और कई लोग कहते हैं कि आठवीं पास है, नौवीं फेल है। हालांकि तेजस्वी यादव में औसत औसत थे, लेकिन खेलों में आप देखिए कि हिस्सा लेने के मामले में भी हमेशा सबसे आगे रहे। उन्हें बचपन में ही क्रिकेट खेलना का बहुत शौक था और वह अपने स्कूल क्रिकेट टीम का हिस्सा भी थे। स्कूल क्रिकेट टीम की तरफ से खेलते हुए कई टूर्नामेंट में अपनी स्कूल टीम का प्रतिनिधित्व भी किया इन्होंने। और क्रिकेट में अपना करियर बनाने के लिए उन्होंने नौवीं कक्षा के बीच में ही स्कूल छोड़ दिया। और इस बात को वो खुलकर बताते हैं, वो छुपाते नहीं हैं, तो ये भी अच्छी बात है। अपने टूर्ना स्कूल की पढ़ाई बीच में ही छोड़ने के बाद उन्होंने कई क्रिकेट टूर्नामेंट में दिल्ली की राज्य क्रिकेट टीम का प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व भी किया और झारखंड के लिए रणजी ट्रॉफी सीजन भी खेला है, लेकिन क्रिकेट में अपनी पहचान बनाने में वो नाकामयाब रहते हैं। अब आप देखिए, कई आप में से तेजस्वी यादव के पक्षकार भी होंगे, कई लोग इन्हें पसंद नहीं करते होंगे, तो ये चलता रहता है देश की राजनीति में। और यही तो लोकतंत्र की खूबसूरती है कि आप पसंद भी करिए, नापसंद भी करिए, दोनों आपके पास अधिकार हैं। तेजस्वी यादव की अगर हम लोग शादी की बात करें तो राष्ट्रीय जनता दल यानी कि राजद के नेता तेजस्वी यादव ने नई दिल्ली में 9 दिसंबर 2021 को दिल्ली के सैनिक फार्म में अपनी गर्ल गर्लफ्रेंड राहेल गोडिनियो के साथ बंधन में बंध गए। तेजस्वी यादव की पत्नी रसेल गोडिनियो राजेश्वरी यादव, अब इनका नाम रख दिया गया, एक एयर होस्टेस हुआ करती थी और इनका काफ़ी समय तक आप देखिए दोनों एक दूसरे को सात साल से ज़्यादा समय से जानते थे और मंगलवार रात आप देखेंगे सात दिसंबर 2021 को दोनों की सगाई हुई थी और तेजस्वी की बहन रोहिणी आचार्य ने जोड़ों की को बधाई देते हुए शादी की तस्वीर भी ट्वीट की थी उस समय। तेजस्वी और राहेल या रसेल ने राजद नेता की मां राबड़ी देवी की मौजूदगी में रस्मों की शादी की रस्मों में हिस्सा लिया और इस तरह से आप देखिए ये दोनों बंधनों में बंध चुके हैं। अगर हम लोग तेजस्वी के क्रिकेट कैरियर की बात करें तो दिल्ली अंडर 19 के लिए खेलते हुए तेजस्वी को आईपीएल 2009 से पहले दिल्ली डेयर डेविल डेविल्स द्वारा साइन किया गया था। 2009 से 2012 तक चार सीजन तक दिल्ली डेयर डेविल्स टीम का हिस्सा बने रहे। हालांकि उन्हें आईपीएल के चारों सीजन में एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला। उन्होंने झारखंड के लिए रणजी ट्रॉफी 2009 में, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2009 में, विजय हजारे ट्रॉफी 2010 में कुछ घरेलू क्रिकेट मैच भी खेले। और तेजस्वी ने अपने पूरे क्रिकेट करियर में सात घरेलू मैचों में खेले, उन्होंने सिर्फ उनतालीस रन बनाए और एक विकेट हासिल किया। और आप देखेंगे 16 फरवरी 2010 को तेजस्वी ने अपना आखिरी क्रिकेट मैच खेला जो कटक में झारखंड और त्रिपुरा के बीच खेला गया था। और आप सभी जानते हैं कि जब राजनीति से परिवार जुड़ा हुआ है तो आप सभी जानते हैं कि राजनीति में आना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। उन्होंने 2010 में अपना पहला सार्वजनिक भाषण दिया और 2010 के बिहार विधानसभा चुनाव में से पहले राजद के लिए प्रचार किया करते थे। और 2015 की विधानसभा चुनाव में तेजस्वी ने 26 साल की उम्र में सफलतापूर्वक चुनाव लड़ा और राघोपुर निर्वाचन क्षेत्र से अपना पहला मतदाता मतलब अपना चुनाव जीता। और आप सभी जानते हैं कि अगर आपको विधायक बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए और अधिकतम कोई उम्र नहीं रखी गई है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी है तो आप लोगों का भी मतदाता सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। साल 2017 में सीबीआई ने tejashwi_yadav, उनके पिता लालू प्रसाद यादव और माता राबड़ी देवी सहित उनके परिवार के सदस्यों के खिलाफ होटल के लिए भूमि घोटाला मामला दर्ज किया था। और आपको मालूम होना चाहिए कि जब राजद जदयू गठबंधन सरकार थी तो उस समय पहली बार बिहार के उप मुख्यमंत्री भी बने थे तेजस्वी 2015 में। और देखिए सीबीआई आजकल काफ़ी चर्चा में बना हुआ है, इसके बारे में बता देता हूँ एक सीबीआई के बारे में। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है। आपको मालूम होना चाहिए हमारे देश की एजेंसी है और एक अप्रैल उन्नीस में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और ईडी भी काफ़ी चर्चा में बनी रहती है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की बात हो रही है। एक मई उन्नीस सौ छप्पन में इसकी भी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका भी आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और मामला 2017 में राजद जदयू गठबंधन सरकार के पतन का कारण भी बना था, क्योंकि जदयू ने राजद से अपना समर्थन वापस ले लिया था।
और बिहार में भाजपा के साथ एक नई सरकार की स्थापना की थी नीतीश कुमार ने। पहले आरजेडी के साथ थे, उससे पहले आप देखिए बीजेपी के साथ थे। कौन? नीतीश कुमार। तो एक मजे हुए खिलाड़ी हैं नीतीश कुमार भी। तेजस्वी ने नवंबर 2015 से जुलाई 2017 तक बिहार के डिप्टी सीएम का पद संभाला। उन्होंने 2004 के भ्रष्टाचार मामले में अपना नाम शामिल करते करके प्रतिशोध की राजनीति करने के लिए केंद्र में भाजपा सरकार को दोषी बनाया था। और एक इंटरव्यू में आरोपों को खारिज करते हुए उनके खिलाफ उन्होंने कहा था, वे मेरे खिलाफ 2004 के मामले ला रहे हैं और मैं 13 या 14 साल की उम्र में अपराधी कैसे हो सकता है, तब मेरी मूछें भी नहीं थी। ये आप देखिए इंटरव्यू काफ़ी वायरल भी हुआ था। 27 साल की उम्र में tejashwi yadav भारत में विपक्ष के सबसे युवा नेता बने और 2017 से 2020 तक बिहार विधानसभा में विपक्ष, विपक्ष के नेता भी रहे हैं और अभी भी आप देखिए 2022 तक रहे हैं। 2020 के विधा-, बिहार विधानसभा चुनाव में तेजस्वी ने tejashwi yadav ने बिहार के राघोपुर विधानसभा सीट से अड़तीस हजार मतों के अंतर से चुनाव जीता था और उनकी पार्टी राजद राज्यों में सब, राज्य में सबसे बड़ी पार्टी के रूप में बनकर उभरी थी। और एक ऐसा समय था ये जब आप देखिए लालू प्रसाद यादव जेल के अंदर बंद थे, यानी कि आप देखिए पूरी कमान tejashwi yadav संभाले हुए थे। और देखिए पसंद नापसंद करना मुझे लगता है कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आप देखिए कि 10 लाख रोजगार की बात की, जॉब की बात की, तो आप देखिए विपक्ष को 19 लाख कहना पड़ा। एक कम से कम अच्छा मुद्दा तो उठाया था। उससे पहले की राजनीति पर आप देखते हैं कि लालू प्रसाद की प्रश्न चिन्ह खड़े होते रहते हैं। 2022 में आप देखिए नीतीश कुमार ने 8वीं बार सीएम की शपथ ली है और tejashwi yadav ने दूसरी बार उप मुख्यमंत्री बन गए हैं। अब विवाद भी जुड़े हुए हैं tejashwi yadav से। 2008 के नए साल की पूर्व संध्या पर tejashwi yadav उनके भाई तेज प्रताप यादव को दिल्ली में एक पार्टी में एक लड़की को छेड़ने के आरोप में कुछ अज्ञात लोगों ने कथित तौर पर पीटा था। अब ये देखिए कथित तौर पर, अब क्लियर नहीं है, ये विवाद रहा है लेकिन उस समय चर्चा में। 16 अप्रैल 2017 को केंद्रीय जांच ब्यूरो ने tejashwi yadav, लालू प्रसाद यादव और राबड़ी यादव के खिलाफ एक निजी फर्म को आईआरसीटीसी के दो होटलों के रखरखाव का ठेका देने में भ्रष्टाचार के आरोप में पत्र दायर किया था। उनके खिलाफ लगाए गए आरोपों में आईपीसी की के तहत आपराधिक साजिश और धोखाधड़ी और भ्रष्टाचार शामिल थे। बाद में दिल्ली की एक अदालत ने इन तीनों मामलों में जमानत भी दे दी थी इन्हें। 5 अक्टूबर 2020 को tejashwi yadav, उनके भाई तेज प्रताप यादव और चार, चार अन्य अपराधियों के खिलाफ राजद के एक पूर्व नेता शक्ति मलिक की हत्या के आरोप में प्राथमिकी एफआईआर दर्ज की गई थी और उस समय चुनाव था, आप सभी को मालूम होगा। और एक नई एक open data depository platform my Neta द्वारा साझा किए गए आंकड़ों के अनुसार तेजस्वी के खिलाफ 11 आपराधिक मामले हैं। उन्हें उनमें से किसी में भी दोषी नहीं ठहराया गया। और एक बात हमेशा याद रखिए, आरोप लगना कोई बड़ी बात नहीं होती, ईमानदारों पर भी आरोप बहुत लगते रहते हैं। तो इसमें देखिए आरोप सिद्ध होना बहुत बड़ी बात होती है, ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। आप देखिए कई लोग आरोप लगता है और जेल में डले रहते हैं, बाद में वो आप देखिए कि निर्दोष निकलते हैं। तो ये सब चलता रहता है। ये Rashtriya Janata Dal की बात हो रही है।
आरजेडी की। और याद रखिएगा इसकी अगर स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ संतानवे में इसकी स्थापना हुई थी। ये भी लालटेन इसका चुनाव चिन्ह है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और बताइए किसी के बारे में बात करनी हो, वरना जो भी चर्चा में रहता है हम लोग बात करते रहते हैं। आप लोग भी नाम बता सकते हैं, अगर जानने की किसी को दिलचस्पी है तो उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे।